Hello everyone, welcome back to my channel study with Tanushka. कैसे हो सभी? I really hope सब अच्छे होंगे, सबकी हेल्थ अच्छी होगी। आज का ये वीडियो बेसिकली कोई studyvlog नहीं है, जस्ट अ वीडियो, और जो भी आपसे मुझे बातें करनी है अभी उसे करेंगे, क्योंकि आपके ना काफ़ी दिनों से कमेंट्स आ रहे थे, कुछ नेगेटिव कमेंट्स थे, मतलब most of the comments were negative कि पढ़ने में मन नहीं लगता है और दिमाग बार बार उधर उधर भटकता है एंड पास्ट की चीज़ों में, फ्यूचर की चीज़ों में अटका हुआ है। तो बहुत सारे ऐसे कमेंट्स थे। सो I thought चलो सबसे पहले इस नेगेटिविटी को आपके दिमाग से निकाल के फेंका जाए। एग्ज़ाम तो क्रैक करना है पर पढ़ने का मन नहीं करता, बिल्कुल मन नहीं लगता पढ़ने में। जब बुक लेके बैठते हैं ना तो बिल्कुल motivation डाउन हो जाता है और फालतू के डिस्ट्रैक्शंस में हम खो जाते हैं। और जब पढ़ाई नहीं करते, जैसे मान लो घर का कुछ और काम कर रहे होते तो उस टाइम लगता है नहीं पढ़ना है, पढ़ना है, इतना पोर्शन कर लिया, इतना करना है, आज का ये टारगेट, आज का वो टारगेट, उस, उस टाइम पढ़ाई मन में रहती है। बट जब पढ़ने बैठते हैं तो पढ़ने का मन नहीं करता। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके लिए इम्पॉर्टेंट ही नहीं है आपका एग्ज़ाम। It's like अरे ठीक है कर लेंगे, हो जाएगा, इम्पॉर्टेंट नहीं है तभी तो आपके मन में उसके लिए ज़रा सी भी you know preference नहीं है कि नहीं पढ़ना है मुझे, पढ़ना है मुझे, मन वन गया साइड में। आप लोगों के लिए क्या है, अभी आपकी पढ़ाई ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, आपका ड्रीम इम्पॉर्टेंट है, ये नहीं कि आपका मन नहीं करता है। देखो मन एक दिन नहीं करेगा, दो दिन नहीं करेगा, तीन दिन नहीं करेगा तो चलता है, लेकिन अगर मन पूरे दिन ही नहीं करता आपका पढ़ने का, पूरे you know एक हफ्ते हो गए, दो हफ्ते हो गए, you do not feel like to study, it means गड़बड़ है, आप सच में पढ़ना चाहते ही नहीं हो, इसलिए कभी मन करता ही नहीं है।
Because
It is very common कि हफ्ते में, महीने में एक दो दिन ऐसे आएंगे कि हाँ बिल्कुल पढ़ने का मन नहीं करेगा, it's very common, सबके साथ होता है। या फिर एक दो दिन ऐसे आएंगे कि बहुत motivation डाउन होगा, ऐसा आएगा कि आप फील लो करोगे, कुछ भी मन नहीं करेगा पढ़ने का, वो एक दो दिन चलता है। लेकिन अगर डेली डेली ऐसा मन करता है, it means there is something wrong with you. और वो रॉन्ग ये है कि आप अपने एग्ज़ाम के लिए सीरियस नहीं हो। लिटरली मुझे सुन रहे हो, अगर ऐसा करता है मन कि एक दो दिन तीन दिन से ज़्यादा पढ़ने का मन नहीं करता, एक दो दिन चलता है, उससे ज़्यादा अगर ऐसा हो रहा है, it means you are not serious for your exams, you are not serious about your futures, you are just you know casual, अरे ठीक है कर लेंगे, तैयारी कर रहे हैं, बस बताने के लिए अच्छा लगता है ना, तैयारी कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, but in actual you are not preparing, पढ़ ही नहीं रहे हो, कर ही नहीं रहे हो, मन ही नहीं करता। वही है ना कि मतलब अभी हमारे पास टाइम है तो हम, हमें इस चीज़ की वैल्यू नहीं है, एंड इन the future हम बहुत ज़्यादा वैल्यू करेंगे इन सब चीज़ों की, एंड we will realise कि काश पढ़ लिए होते, काश उस टाइम को वेस्ट ना किया होता, काश पढ़ लिए होते, मन वन की ना सुनते। जैसे इस टाइम मन नहीं लगता है तो उस टाइम हम आज से मतलब दस बारह साल बाद फ्यूचर में हम यही सोचेंगे काश पढ़ लिए होते, काश पढ़ लिए होते, क्योंकि अभी तो ये चीज़ वैल्यू हमें है नहीं, कि अभी हमारे हाथ में है सब कुछ, और जब जिस टाइम हमारे हाथ से सब कुछ निकल गया ना, तब हम वैल्यू करेंगे इन सब चीज़ों की।
क्योंकि सब कुछ
हाथ में है, हमारी एज है एटीन से लेके ट्वेंटी फाइव तक, थर्टी तक, ये कुछ करने की एज होती है, तब इसमें we are don't feeling like to study. एक एज आएगी कि कुछ नहीं रह जाएगा हाथ में, we will be thirty above, thirty से ज़्यादा एज हो जाएगी, है ना, उतनी एनर्जी भी नहीं रहेगी बॉडी में, एंड तब उस टाइम हमें लगेगा काश कर लेते जब ट्वेंटीज़ की एज में थे तब। और अभी सब कुछ है हाथ में बट वी आर लाइक अरे कर लेंगे, ठीक है, अरे ठीक है, अरे हो जाएगा। कोई मतलब प्रेफरेंस ही नहीं है, प्रायोरिटी ही नहीं है पढ़ाई। ये तो बस ऐसे ही तैयारी कर रहे हैं, पता नहीं हमें क्या हो गया है, पढ़ने का बिल्कुल मन नहीं करता। माँ बाप अलग उम्मीद लगा के बैठे हैं और हमें पढ़ना ही नहीं है। इंस्टा, रील्स, फेसबुक, व्हाट्सएप और दुनिया भर के जितने भी सोशल मीडिया ऐप है सबको हमने रख रखा है अपने मोबाइल में हमें डिस्ट्रैक्ट करने के लिए। और हम कहते हैं मन नहीं लग रहा, मन नहीं लग रहा। क्रैक करना है एग्ज़ाम, बनना है जो बनना है, जो आप सोच के रखे हो, बट पढ़ना नहीं है। सब कुछ करना है पर पढ़ना नहीं है, है ना। एंजॉय करना है, जॉब चाहिए, यू नो सब कुछ चाहिए, लेकिन पढ़ना नहीं है। ये तो हमारी टेंडेंसी होती है यू नो ह्यूमन माइंड की। तो एक चीज़ है याद रखो, ये टाइम दोबारा नहीं आएगा, प्लीज़ इसे अपने हाथ से मत जाने दीजिए। ये चीज़ मेरे पे अप्लाई होती है क्योंकि मैं भी एक एस्पिरेंट हूँ, एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हूँ, और आप पे भी अप्लाई होती है जो भी आप मेरे को सुन रहे हो, आप भी किसी ना किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर ही रहे होगे। तो please don't waste your time, ये टाइम दोबारा नहीं आएगा, लिख के रख लो इस चीज़ को, ये टाइम दोबारा नहीं आएगा। Please don't waste it and don't say कि पढ़ने का मन नहीं करता है, नहीं करता ठीक है, थोड़ी देर रेस्ट कर लो, मत पढ़ो एक दिन, लेकिन सिर्फ एक दिन, दूसरे दिन से पढ़ाई होनी चाहिए, क्योंकि आपके मम्मी पापा ने आपसे बहुत सारी होप्स लगा के रखी है। उनको भी लग रहा है कि हाँ तुम जल्दी से कुछ करो, उनके लिए कुछ करो, उनको भी अच्छा फील करवाओ, उनको भी इंजॉय करवाओ लाइफ में। तो प्लीज़ ये मन मन को साइड करो एंड पढ़ो अच्छे से, be practical, don't be emotional fool.